नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड स्थापना दिवस पर सीएम हेमंत की घोषणा। झारखंड स्थापना दिवस व धरती आबा बिरसा मुंडा की जयंती पर खूंटी के उलिहातू पहुंचे सीएम hemant Soren ने घोषणा की अब परित्याग महिलाओं को पेंशन दी जाएगी। दो दशक में पहली बार खिलाड़ियों को नौकरी दी गई है। युवाओं को विदेशों में पढ़ने के लिए अनुदान दिया जा रहा है। सरकार आपका अधिकार आपके द्वार तक पहुंचाने आई है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा कि आपका अधिकार आपके द्वार तक पहुंचाने के लिए आए हैं। सभी योजनाएं आप तक पहुंचाई जा रही है। ये योजनाएं चलती आ रही है और इसे अधिक बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। सरकार गाय, सुअर, बकरी पालन के लिए लोगों को प्रेरित कर रही है। राज्य में बच्चे कुपोषित पैदा हो रहे हैं, इसके लिए इन योजनाओं को बढ़ाया जा रहा है। घर घर में दूध होगा, मांस मछली की व्यवस्था होगी तो गांव के बच्चे कमजोर पैदा नहीं होंगे। बिरसा मुंडा जयंती पर पीएम मोदी। 15 नवंबर यानी धरती आबा बिरसा मुंडा की जयंती। इस मौके पर पीएम मोदी ने रांची के पुराने जेल परिसर स्थित बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान सह संग्रहालय का ऑनलाइन उद्घाटन किया। साथ ही झारखंड स्थापना दिवस को लेकर राज्यवासियों को शुभकामनाएं भी दी। उन्होंने कहा कि अपनी विशिष्ट संस्कृति के साथ ऐतिहासिक पहचान रखने वाली भगवान बिरसा मुंडा की यह धरती विकास यात्रा में आगे बढ़े, यही कामना है। बता दें, कार्यक्रम को ऑनलाइन संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि आज़ादी के इस अमृत काल में देश ने तय किया है कि भारत की जनजातीय परंपराओं और इसकी शौर्य गाथाओं को अब और भी भव्य पहचान मिलेगा। सात दिसंबर से शुरू होगी मैट्रिक टर्म वन की परीक्षा, नौ से इंटर एग्जाम। राज्य में मैट्रिक टर्म वन की परीक्षा सात दिसंबर से शुरू हो सकेगी, जबकि इंटरमीडिएट के पहले टर्म की परीक्षा नौ दिसंबर से शुरू हो सकेगी। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल इसकी तैयारी कर रहा है। अगले सप्ताह तक परीक्षा की तारीख की औपचारिक घोषणा कर दी जाएगी। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा दो टर्म में होनी है। पहले टर्म की तैयारी को लेकर सभी प्रखंड में परीक्षा केंद्र बनाए जा रहे हैं। इसके लिए सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों से प्रखंड स्तर पर परीक्षा केंद्र निर्धारित कर सूची मांगी गई है। इसी आधार पर बच्चों को स्कूल के नज़दीक के परीक्षा केंद्र में ही भेजा जाएगा, ताकि उन्हें परीक्षा के लिए ज़्यादा दूरी तय नहीं करनी पड़े। भारतीय महिला जूनियर हॉकी टीम में सिमडेगा की तीन बेटियों का चयन। झारखंड स्थापना दिवस पर हॉकी झारखंड के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। बता दें, हॉकी इंडिया ने एफआईएच हॉकी महिला जूनियर विश्व कप दक्षिण अफ्रीका 2021 के लिए 18 सदस्यीय भारतीय जूनियर महिला हॉकी टीम की घोषणा की है।
इस टीम में झारखंड से तीन खिलाड़ी सलीमा टेटे, संगीता कुमारी और ब्यूटी डुगडुग भी चयनित हुई हैं। तीनों खिलाड़ी सिमडेगा जिला की हैं। बता दें कि खिलाड़ी सलीमा टेटे सिमडेगा सदर प्रखंड के बड़की छापर गांव की है। वहीं संगीता कुमारी और ब्यूटी डुगडुग केरसई प्रखंड के करगागुड्डी गांव की हैं। झारखंड के इक्कीस लोगों को मिल चुका है पद्मश्री पुरस्कार। झारखंड में अब तक राज्य के इक्कीस लोगों को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। बता दें, वर्ष 2000 में झारखंड की स्थापना के बाद पहला पद्मश्री सम्मान डॉक्टर परशुराम मिश्रा को साइंस एंड इंजीनियरिंग के क्षेत्र में दिया गया। इसके बाद से अब तक स्वास्थ्य, साइंस एंड इंजीनियरिंग और पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में एक एक, साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में दो, समाज सेवा के क्षेत्र में चार, कला के क्षेत्र में नौ और खेल के क्षेत्र में तीन को राष्ट्रपति के हाथों पद्मश्री सम्मान मिला है। खूंटी पहुंचे सीएम हेमंत बोले, अब आपका अधिकार पहुंचेगा आपके द्वार। सीएम hemant सोरेन ने कहा कि पलास ब्रांड से महिलाओं द्वारा बनाई जा रही सामग्रियों को जेल, स्कूल और अन्य जगहों पर सप्लाई कराने का निर्देश दिया। कैदियों के लिए दूसरे राज्य से अनाज खरीदना पड़ता है, आप दाल, चावल, सरसों उगाइए, आपसे खरीदने का एग्रीमेंट जिला प्रशासन करेगा। मुर्गी फार्म खोले, सरकार द्वारा अंडा खरीद कर राज्य के बच्चों को खिलाया जाएगा। खूंटी के उलिहातू में सीएम hemant सोरेन ने कहा कि कोरोना में देश के अलग अलग हिस्सों में मजदूर फंसे थे। देश भर में झारखंड पहला राज्य है जिसने मजदूरों को बस, ट्रेन और हवाई जहाज से वापस लाया। Bharat New Zealand T twenty cricket match के लिए टिकटों की बिक्री शुरू। जेएससीए इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में 19 नवंबर को होने वाले Bharat New Zealand T twenty cricket match के टिकटों की बिक्री सोमवार से काउंटरों पर शुरू हो गई है। सुबह 10 बजे से 1 बजे और दोपहर 2 बजे से 5 बजे तक दर्शक टिकट खरीद सकेंगे। बता दें, एक व्यक्ति को अधिकतम तीन टिकट ही मिल पाएंगे। Bharat New Zealand T twenty cricket match के लिए टिकटों की बिक्री 15, 16 और 17 नवंबर को किया जाएगा। बता दें, जेएससीए सचिव संजय सहाय का कहना है कि हमने 100 प्रतिशत दर्शकों के लिए सरकार से अनुमति मांगी थी, लेकिन इस संबंध में कोई पत्र नहीं मिला है, इसलिए अभी केवल 50 प्रतिशत लोग ही मैच देख पाएंगे। पीएम मोदी ने गुमला के दो एकलव्य मॉडल स्कूल भवन का किया ऑनलाइन शिलान्यास। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने सोमवार को भरनो व सिसई प्रखंड में दो एकलव्य मॉडल आवासीय स्कूल भवन का ऑनलाइन शिलान्यास किया। भरनो के सुकुरहुट्टू गांव व सिसई के कुलकुप्पी महुआ टोली गांव में स्कूल का निर्माण हो रहा है। बता दें, सिसई प्रखंड के पुसो पंचायत स्थित कुलकुप्पी महुआ टोली गांव में सोमवार को जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर 10 एकड़ के क्षेत्रफल में 20 करोड़ 10 लाख की लागत से बनने वाले एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय भवन का पीएम नरेंद्र मोदी ने ऑनलाइन शिलान्यास किया।
150 घंटे की रिमांड पर लिए गए प्रशांत बोस समेत छह नक्सली। नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के थिंक टैंक प्रशांत बोस, पत्नी शीला मरांडी सहित सभी गिरफ्तार नक्सलियों को पुलिस ने 150 घंटे की रिमांड पर लिया है। इन्हें जेल से गुप्त स्थान पर ले जाकर पूछताछ की जा रही है। बता दें, कांड्रा थाना की पुलिस ने न्यायालय में रविवार को ही रिमांड के लिए अर्जी दायर किया था, लेकिन रिमांड की स्वीकृति नहीं मिल पाई थी। सोमवार को इन्हें 150 घंटे की रिमांड पर लिया गया है। झारखंड में कोरोना के 14 नए मरीज मिले हैं, वहीं 20 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में दस हज़ार दो सौ उनतीस नए केस मिले हैं, वहीं ग्यारह हज़ार नौ सौ छब्बीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कोरोना से एक सौ उनतीस लोगों की मौत भी हुई है। बिरसा मुंडा के वंशज समेत कई विभूति हुए सम्मानित। झारखंड स्थापना दिवस के मौके पर धरती अब्बा भगवान बिरसा मुंडा को याद किया गया। पीएम मोदी समेत झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस, सीएम hemant सोरेन, केंद्रीय मंत्री, झारखंड के मंत्री व अन्य ने बिरसा मुंडा को नमन कर राज्य के विकास की कामना की। इस दौरान भगवान बिरसा मुंडा के वंशज को राज्यपाल व सीएम ने सम्मानित किया। इसके अलावा इस साल तीन पद्मश्री विभूतियों और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त लोक कलाकार पद्मश्री मुकुंद नायक को भी सम्मानित किया गया। पलामू के चैनपुर में टीएसपीसी ने पांच क्रेशर में लगाई आग। पलामू जिला अंतर्गत चैनपुर थाना क्षेत्र के अलग अलग गांवों में संचालित पांच क्रशर मशीनों में टीएसपीसी के उग्रवादियों ने आग लगा दी। इससे कई सामान जलकर राख हो गए। बता दें, घटना रविवार देर रात की है। उग्रवादियों ने क्रेशर जलाने की अलग अलग घटनाओं को अंजाम दिया है। चैनपुर थाना प्रभारी उदय कुमार गुप्ता ने बताया कि इस घटना में मामूली नुकसान हुआ है। मामले की छानबीन की जा रही है। 20 वर्षों में झारखंड की साक्षरता दर सैंतीस प्रतिशत बढ़ी। झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने कहा, राज्य की साक्षरता दर में वृद्धि को शुभ संकेत बताया है। रविवार को यूनिसेफ के ऑनलाइन बाल संसद में संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि हम अपने राज्य का इक्कीसवां वर्षगांठ मनाने जा रहे हैं। पिछले 20 वर्षों में झारखंड की साक्षरता दर सैंतीस प्रतिशत बढ़ी है। साक्षरता दर को आगे बढ़ाने में महिलाओं की सहभागिता ज़्यादा है। 2001 की जनगणना में झारखंड की महिलाएं उनचालीस प्रतिशत तक साक्षर थी, लेकिन आंकड़े यह बताते हैं कि अब झारखंड में महिला साक्षरता दर छियासठ प्रतिशत हो चुकी है। श्रम कानूनों के उल्लंघन के विरोध आज धरने पर बैठेंगे विधायक लंबोदर महतो। गोमियो विधायक डॉक्टर लंबोदर महतो ललपनिया स्थित ऊर्जा विभाग के अधीन कार्यरत तेनुघाट थर्मल पावर स्टेशन में वित्तीय अनियमितता तथा वहां हो रहे श्रम कानूनों के उल्लंघन के विरोध में सोमवार को राजभवन के समक्ष धरना पर बैठेंगे।
उन्होंने कहा कि 13 सितंबर को इस समस्याओं के समाधान को लेकर वे राजभवन जाकर राज्यपाल से मिल चुके हैं, लेकिन इस विषय पर राज्य सरकार द्वारा अब तक कुछ नहीं किया गया। उनके अनुसार तेनुघाट थर्मल पावर स्टेशन में कार्यरत 30 मृत श्रमिकों तथा बीमारी के कारण कार्य छोड़े हुए 30 श्रमिकों या उनके आश्रितों को अब तक ग्रेच्युटी का भुगतान नहीं किया गया है। नक्सली प्रशांत बोस की गिरफ्तारी के विरोध में 20 नवंबर को माओवादियों का भारत बंद। एक करोड़ का इनामी नक्सली प्रशांत बोस, किशन दा और उनकी पत्नी शीला मरांडी की गिरफ्तारी के विरोध में माओवादी 15 नवंबर से 19 नवंबर तक प्रतिरोध दिवस के रूप में मनाएंगे। इसके साथ ही 20 नवंबर को भारत बंद का आह्वान किया है। बता दें, पार्टी ने विभिन्न संगठनों से भारत बंद को सफल बनाने का आह्वान किया। मालूम हो कि एक करोड़ के इनामी प्रशांत बोस उर्फ किशन दा उर्फ मनीष उर्फ बूढ़ा को नक्सली पत्नी शीला मरांडी के साथ पुलिस ने 12 नवंबर की सुबह करीब 9 बजे गिरफ्तार किया था। धन्यवाद।